हेलो फ्रेंग्स वेलकम तो क्रियोटिव प्रोणिमा आज मैं बनाने जारी हूं कच्चे नारियल की बर्फी यह मेरा चार नारियल है चार नारियल को तोड़ने के बाद यह जो है ना इसका जो काला उपर का जो छिल का है ना काला वाला इसको हम चाकू की साहतस हैं छिल चिलने के बाद इस तरह से हम चिल लेंगे चिलने के बाद चार-पांच पानी इसको अच्छा से धो लेंगे दोने के बाद हम क्या करेंगे किस्मी की साहता से हम इसको किस लेंगे इस तरह से किस लिया है इसको इसने के बाद क्या करेंगे इसको थोड़ा सा हम इसको ग्राइंट कर लेंगे वैसे ये इस टाइब का जो है न बर्फी जब बनाते हैं तो इसमें इसके अंदर इतना अच्छा बनता है एक्दम इसके अंदर रस भरे वह रहते हैं मगर इदम रसीली बर्फी बनती है मगर क्या है जब हम इसको कारते हैं तो इसका सेप अच्छा नहीं बनता है इसलिए करके हम थोड़ा सा इसको पीस लेते हैं कि देखिए इस तरह से हम इसको हम खलका सा ग्राइंड कर लेंगे तो इसको हमने नाप लिए है तो यह दो कटोरी हो रहा है इनारेल और इसमें दो कटोरी में हम एक कटोरी शक्कर डारी दो है और एक लीटर अमूल दोगे और तीन चमच के लगभग घी और इलाची पॉड़र तो ट्रे में जमाने के लिए हम ट्रे में घी को लगा लेते हैं इस तरह से लगा लेंगे अब हम क्या करेंगे अब नारेल को हलका सा बहुन लेते हैं नारे के डाल लेते हैं अब इसमें तीन चमच के लगभग घी डाल लेते हैं ताकि इसको अब बहुत अच्छा से बढ़ता भी है और सॉप्ट भी हो जाता है नारेल सॉप्ट जाता है ये इस तरह से बूं लिया है अब इसको हम अलग से प्लेट में निकाल लेते हैं इस तरह से अलग से इसमी निकाल लेते हैं अब इसमें हम एक लीटर दूद को डालते हैं अब दूद को हम अच्छे से पका लेते हैं इसे गाढ़ा कर लेते हैं चम्मत चलाते हुआ रहेंगे इसको अब दूद थोड़ा सा गाढ़ा हो चुका है अब इसमें मिलाची पॉडर डाल देते हैं और शकर को डाल देते हैं इसको लगतार फिर चम्मत से चलाते रहेंगे थोड़ा सा टाइम लगता है इस मिनिट लग जाता है करीब इसको गाढ़ा होने में देखिए इस तरह गाढ़ा हो चुका है अब इसमें मिनार्यल को डाल देते हैं और अच्छे से इसको मिलाते हैं देखिए इसको अच्छे से मिलाते ही रहना चम्मत चलाते ही रहना इसको अच्छे से बनाओना तो थोड़ा सा टाइम लगता है अगर मिल्ट मिल्ट से बहुत जल्दी बन जाता है यह दूट पॉडर से झाम वक लाँ पॉडर से बनाओना थोला सी स्कॉर चुठा लगते हैं देखिए ये बन का तयार हो चुका है बर्फी अब इसको हम ट्रे में जमा देते हैं ये देखिए अब बन का लुप बन का जिए हैं अब बन का लगते हैं कुट है अब आप ये झाल इस तरह से इसको अच्छे से दबा दबा के अच्छे बनकर दर्फी बनकर तयार हो चुका है अब इसको हम थोड़ा सा ठंडा होने देंगे पाँच मिनट सुखने के बाद इसको थोड़ा सा और हम इसको बराबर कर देते हैं अब इसको हम काद लेते हैं काद बन्स प्रह बनकर देते हैं कर दोड़ एम गलों करister। कै апण़ बनकर दोड़ा हो शोड़ा कर दो बनके पहाल क्द़ाद गोड़ा अब इस बर्फी को हम काजू और टूटी फ्रूटी से सजा लेते हैं आपको मेरा रेसिपी कैसा लगा कमेंट कर जरूर बताएं यह दि पसंद आया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक और शेयर जरूर करें सब्सक्राइब करते समय बेल आइकन जरूर प्रेस करें जिससे मेरा नहाए वीडियो आप देख सकेंगे मेरे वीडियो देखने के लिए धन्यवाद यह देखे यह देखे क्या देखे झाल झाल